राइपुर में ठकों ने अब विद्धुत भोक्ताओं को अपने निशान अबनाया है जहां ठक मोबाइल पर बिजली काटने के SMS भेजे जा रहे हैं SMS में बताया जा रहा है कि आपका पुराना बिल अपडेट नहीं हुआ है और इस महीने का बिल भी नहीं भरा गया है इसलिए आपकी बिजली आज काट दी जाएगी आप ततकाल विद्धुत अधिकारी से संपर करें इसके साथ ही विद्धुत अधिकारी का मोबाइल नमबर भी भीजा जा रहा है वहीं 36 गड़ स्टेट पावर डिस्ट्रिबूशन कंपनी लिमिटेट की और से सिविल लाइन ट्राइपोर में शिकायद दर्श करवाई गई है जिन दो नमबरों से SMS किये जा रहे उनके खिलाफ मामला दर्श कर कारवाई की मांग की गई कि अब पर आप दर्श किया जा जा थाने में प्रशन सुचने रिपोर्ट जाए कि इस कारवाई को में डोग लगा जाए इस गटी दून हमारे दूरा स्ट आपराइब यूज ऑर से और सिविल लाइन ठाना दोने जे जड़ए पत्रचार कर और पशन सुचने रिपोर्ट कि एक कंफ्यूजन था कि पता कि विभाग के द्वारा इसके द्वारा मैसेज क्यों किया रहा है जब कि उनका बील पेड है इस संबन में जब उनने CACB में शिकायत की और उसिकायत की घंपीड़ को देखते हुए कारिपाला नेंट्री प्रविंट कुमार साहू के द्वारा थाना सिविल लाइब में प्रात्मी की दर्ज करेंगी इस पे भारती दर्विधान की दारा 420-511 के दार्थ अबराक बंदीबतिगर की विवेजना में लिए गया है और उस मोबाइल धारक की कलाश की लाइब